So what's going on guys, RG here. मैं आ गया हूँ आप लोगों के लिए लेके एक review, because कल मैंने किसी का भाई किसी के जान का review दिया था एंड लोगों ने मुझे उसके नीचे कमेंट किया कि chengiz का भी review दो, because Bengali audience भी हमें देखती है एंड they have said के ज़रूर दो। एक तरफ किसी का भाई किसी की जान मूवी रिलीज़ होती है जिसका बजट सौ सौ पता नहीं कितने सौ करोड़ है, एंड एक तरफ एक दस करोड़ के बजट में बनी हुई बंगाली फिल्म जिसे इन्होंने पैन इंडिया हिंदी में डब करके रिलीज़ किया है, which is a very big deal. Reason क्या है कि अगर आप दस करोड़ के बजट में एक फिल्म बना के पैन इंडिया रिलीज़ करते हो और आप एक्सपेक्ट करते हो कि वो फिल्म बड़ा बिजनेस करे या एटलीस्ट अपनी रीच बढ़ा दे, तो बिल्कुल सही गैम्बल है। क्योंकि आपने अगर छः से आठ करोड़ के बजट के अंदर वो मूवी बनाई एंड आपने एक डेढ़ करोड़ रुपए उसको हिंदी डबिंग में लगा के अच्छे से उसको प्रेजेंट किया, तो not a bad bad task के आपने वो कर दिया है, हिंदी में कर दिया है। And I think it's a good gamble. And मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अब हम आ जाते हैं कंपैरिजन, तो आपको मैं एंड में बताऊँगा कि दोनों में से बेटर क्या है क्या नहीं है, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। chengiz एक ऐसी फिल्म है जो कि बहुत ही ज़्यादा बेसिक स्टोरी लेके, स्टोरी लाइन लेके चलती है, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टोरी लाइन नहीं है। गैंगस्टर वाइब वाली फिल्म है जो जनरली होती हैं, जैसी रॉकी की स्टोरी थी या जैसी कह लो आप once upon a time in Mumbai की स्टोरी थी। मतलब एक बेसिक गैंगस्टर स्टोरी है कि उसके बचपन में क्या हुआ, उसको एक रीज़न मिला गैंगस्टर बनने का, वो गैंगस्टर क्यों बना, वही एक स्टोरी है सुल्तान मिर्ज़ा टाइप। तो गाइज मैं आपको एक चीज़ बोलूँगा कि स्टोरी लाइन बिल्कुल बेसिक है, लेकिन अब हम बात करेंगे आ, फिल्म का स्क्रीन प्ले मुझे थोड़ा सा एवरेज लगा, लेकिन अब हम बात करते हैं प्रोज के ऊपर। जीत की एक्टिंग, जीत की एक्टिंग नेक्स्ट लेवल लेके जाती है मूवी को। और अगर मैं बात करूं जीत की एक्टिंग के अलावा dubbing, the best part was dubbing. मतलब मेरे को ऐसा फील नहीं हो रहा था कि मैं बंगाली फिल्म देख रहा हूँ, ठीक है। मतलब अगर मैं ये सोच छोड़ दूँ कि हाँ I am a pro film watcher, कि हाँ मेरे को टेक्निकल एस्पेक्ट्स में जाना है और मैं सिर्फ ये देखूँ एक फ़िल्म की तरह फिल्म को देखूँ, तो ये फिल्म बहुत अच्छी लगी मुझे, क्योंकि आपकी टिकट भी महंगी नहीं है, ज़्यादा पैसे भी नहीं लग रहे, आपको क्या कहते हैं ज़्यादा रश भी नहीं मिल रहा है, लेकिन एक अच्छी फिल्म देखने को मिल रही है, धक्का मुक्की नहीं है, ज़्यादा कलेश नहीं है, आराम से जाके आप फिल्म देख सकते हो और बहुत ही डिसेंट सब्जेक्ट पे बनी हुई मूवी है। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कि फिल्म के गाने बहुत इंट्रीगिंग गाने हैं, मज़ेदार गाने, रगड़ा वगैरह के ऊपर तो हमने रिएक्ट भी करा है एंड आपको आप लोगों ने उसको बहुत प्यार भी दिया था।
सबसे कमाल की चीज़ जो मुझे इस इस फिल्म के दौरान पता चली कि Jeet is a Punjabi and Jeet ने अपनी डबिंग खुद करी है, तो वो कमाल की चीज़ लगी मुझे। तो पंजाबी में मैं जीत को एक मैसेज देना चाहूँगा, ਵੀਰੇ ਕਮਾਲ ਕਰਤਾ। ਮੈਂ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਫਿਲਮਾਂ ਵੀ ਕਰੋ, ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਵੀ ਕਰੋ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਵੀ ਕਰੋ। If this message is getting to Jeet, it will be a privilege अगर वो ये review देख रहे हैं। एंड मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि अब मार्केटिंग स्ट्रेटजी की मैं बात करता हूँ, जैसे सलमान खान ने किसी का भाई किसी की जान में बहुत दिमाग लगाया, दिमाग क्या लगाया, वो सिर्फ मार्केटिंग के ऊपर ही डिपेंड थी वो मूवी। वो क्या था, एक तो सलमान खान की वजह से लोग जाएंगे, जो कि मैं भी गया, पूजा हेगड़े की वजह से लोग जाएंगे, जो कि मैं भी गया, ठीक है, वेंकटेश की वजह से जाएंगे, मैं भी गया। मतलब ये तीन रीज़न थे मेरे जाने के, और कोई रीज़न नहीं था। लॉजिक तो मुझे टाइटल में भी समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन अगर मैं हंड्रेड परसेंट कन्फर्म था कि मुझे उस फिल्म को देखना है, अगर उस फिल्म को मुझे देखना है तो यही तीन रीज़न थे। उसको हंड्रेड परसेंट से फिफ्टी परसेंट पे लाने का रीज़न था फरहाद सामजी, जिन्होंने सत्यानाश मार दिया डायरेक्शन में। लेकिन अगर मैं बात करूं chengiz की, chengiz की डायरेक्शन ऑन पॉइंट है। अगर आपको कलर करेक्शन, कलर ग्रेडिंग और डीआई की मैं बात करूं तो मतलब दस करोड़ की बजट में आप इससे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं करोगे, ठीक है। और हाँ, अगर मैं बात करूं फिल्म के अंदर इन्होंने किस तरीके से अपनी चीज़ें, मतलब किस तरीके से अपनी चीज़ें प्रेजेंट करी हैं, वो देखने को बहुत अच्छा लगता है। ऐसा नहीं लगता है कि आप कोई एक रीजनल डब्ड मूवी देख रहे हो, जैसे कि मतलब साउथ की फिल्म हम टेलीविज़न पे डब्ड देखते हैं ना, वैसा कोई वाइब नहीं है। अब जैसे अगर आप बात करो अभी अभी के जी एफ का, के जी एफ का स्टार्टर बेस था, जो फर्स्ट के जी एफ थी, उसके अंदर हमें सबसे अच्छी चीज़ क्या लगी थी, डबिंग। वो बहुत अच्छे से वर्क किया गया है, बहुत अच्छे से मैच कराई गई है एंड बहुत कमाल लगी है, क्योंकि कुछ हद तक बंगाली क्लोज भी है हिंदी के, तो मतलब बंगाली और हिंदी, मतलब Bengali is a straight forward very, वो बोलते हैं ना डीप वर्जन ऑफ हिंदी, मतलब अगर हम पानी पीना बोलते हैं तो वो जल पिए बोलते हैं, तो मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर कनेक्ट हो जाता है, तो वैसा कुछ है, ठीक है। मुझे ओवरऑल मूवी के रिएक्शन की अगर मैं बात करूं, बंगाली में मैं आपको जवाब दूं तो खूब भालो, मुझे अच्छी लगी ये मूवी, मैं जाके देख सकता हूँ। मेरे पास बजट नहीं है किसी का भाई किसी की जान देखने का, वो ओ टी टी पे आएगी हम देख लेंगे, इतना कुछ खास नहीं है कि हाँ हम उसे जाके टीवी पे थिएटर में भी देखें, लेकिन ये मूवी हमारे लिए एक नया वो लाती है, हमें एक एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए जाना है तो this film is full of entertainment. इसकी कास्टिंग बड़ी डिसेंट की गई है, रोहित रॉय तक को यूज़ किया गया, बहुत ही बढ़िया गाने मिक्का से कराए गए हैं।
<coughs> तो आप जाके बड़े आराम से देख सकते हो। एंड मैं अगर लिटरली अगर मुझे दोनों मूवीज़ के बारे में पता हो तो किसी का भाई किसी के जान की जगह पे मैं अपने पैसे खर्चना चाहूँगा chengiz के ऊपर, which is not a bad option, which is literally not a bad option, because एक तो कम पैसे में देखने को मिलेगी और एक कुछ नया देखने को मिलेगा। हालांकि स्टोरी सिमिलर है लेकिन शक्लें तो नहीं है कम से कम, समझ रहे हो। तो वही चीज़ है, मैं चाहूँगा कि इस तरीके का रीजनल सिनेमा हमेशा की तरह ऊपर आए, पीछे ना रहे। यार देखो प्रोज एंड कॉन्स हर चीज़ में, लेकिन इतने पैसे लगा के सौ सौ दो दो सौ करोड़ लगा के अगर आप फ्लॉज लेके आते हो फिल्मों में, या तो आप आर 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 बना रहे हो जिसमें गलतियाँ निकालनी ना मात्र हो जाती हैं, ठीक है, उसमें भी हालांकि सीन्स कॉपी किए गए थे, लेकिन इंस्पिरेशन लेना और कॉपी करने में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आप 200 करोड़ 300 करोड़ में फिल्म बनाते हो, आप गाना लेकर आते हो, एक अच्छे म्यूज़िक डायरेक्टर को उठाते हो, उसे कहते हो कि हाँ रीमेक कर दे, तो वो रीमेक नहीं है, वो रिक्रिएट कर दे, वो भी नहीं है यहाँ पे। chengiz के अंदर मुझे सब ओरिजिनल मिलेगा। अगर हमें एज एन ऑडियंस देखनी है तो I am in love with Chengiz, मैं देखूंगा। एंड I would recommend कि आप लोग जाके ये फिल्म ज़रूर देखो, क्योंकि अगर हम इस तरीके के रीजनल सिनेमा को लिटरली कंपटीशन बनाएंगे बॉलीवुड का, तो शायद बॉलीवुड सुधर जाए, which is very much important. और हाँ, अब मार्केटिंग की मैं छोटी सी एक सेगमेंट में निपटाऊंगा, एक मिनट में निपटा दूंगा। वो ये है कि chengiz के प्रोड्यूसर्स के साथ मैं डायरेक्टली एक बात बोलना चाहूँगा। यहाँ पे आप बड़े अच्छे तरीके से पैसे रिकवर कर सकते थे। 10 करोड़ में आपने फिल्म बनाई, 5 से 6 करोड़ 7 करोड़ का बिजनेस आप बंगाल और नॉर्थ ईस्ट में एक्सपेक्ट कर सकते हो, जहाँ पे आपको रिकवरी हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर मैं 5 से 6 करोड़ एक एवरेज रिकवरी की बात कर रहा हूँ, बेसिक पैसों के रिकवरी की, 6-7 करोड़ की आपकी रिकवरी वहाँ हो जाएगी, 2-2.5 करोड़ रुपए आप नेशनल लेवल पे चलो घटिया से घटिया हालात में भी कमा लोगे। लेकिन अगर ये आप यहीं पे ज़ुबिन दादा का एक गाना डाल दो तो लोग थोड़े और कनेक्ट होंगे, ठीक है ना, क्योंकि डॉक्टर बेजबरुआ का आप लोगों ने वो देखा है response, it has worked better than अपने टाइम की बेस्ट मूवी से भी अच्छी निकल गई थी रीजनल लेवल पे, ठीक है। उसका बिजनेस आर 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 से भी बेटर था आई थिंक, पता नहीं, मतलब किसी बड़ी फिल्म से बेटर था उस टाइम पे। मैंने किया उसका review, अब मेरे को ध्यान नहीं है, लेकिन आ, मैं आपको यही बोलूँगा, अगर यहाँ पे आप दादा का गाना डालते तो पैसे काफ़ी हद तक रिकवर यहाँ पे हो सकते थे, आप प्रॉफिट में भी जा सकते थे, ठीक है। दूसरी बात, अब आपने हिंदी में ये फिल्म बनाई है, <coughs> हिंदी में ये फिल्म बनाई है, दस करोड़ रुपए आपके लग गए, लेकिन आपने, मैंने देखा कि हिंदी में इतने ज़्यादा प्रमोशंस नहीं करे। हालांकि मैं मानता हूँ आपका कंपटीशन बहुत बड़ा था, you took a big challenge releasing it opposite to Salman Khan. यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि प्रमोशन पे आप एक सवा करोड़ का गैम्बल और कर कर सकते थे, क्योंकि आप पैन इंडिया जा रहे हो, you are not going anywhere, मतलब एनीवेयर क्लोज टू कि आप एक ही और रीजन आगे बढ़ रहे होते। अगर आप बंगाली से सिर्फ कन्नड़ा में आ रहे होते या तेलुगु में आ रहे होते ना, तो हाँ ठीक था, भी इतना लगा दिया। मेरे हिसाब से एक सवा करोड़ रुपए अगर आप हिंदी पे थोड़ा सा प्रमोशन में और प्रेस डालते या थोड़े कोलैबोरेशंस करते, इन्फ्लुएंसर्स मार्केटिंग करते मूवी की, तो शायद बेटर वे में निकल के आ सकती थी मूवी। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी थी इसके ट्रेलर को review करने की, एंड I would love के इस तरीके की रीजनल फिल्म्स आगे आएँ and keep supporting the regional cinema, because इसी तरीके से अच्छी अच्छी फिल्में, अच्छे अच्छे एक्टर्स हमें देखने को मिलेंगे। नहीं तो फिर वही पका पकाया गंद आजकल आ रहा है, कुछ भी करके फिल्म बना देते हैं, फिर बोल देंगे तीन सौ करोड़ में बनी है, देख लो। मतलब वो चीज़ नहीं है। हर बंदा राजामौली नहीं होता यार, हर बंदा राजामौली नहीं होता, वही चीज़ है। आप बड़ी बड़ी फिल्मों की बात करते हो, पठान की बात करते हो, हाँ बेस बरुआ का पठान के साथ था, तो मैं पठान की बात कर लेता हूँ। पठान में भी इन्होंने कहीं कहीं से सीन उठा के डाल दिए, गेमों में से एक्शन सीक्वेंस, अनचार्टेड में से एक्शन सीक्वेंस उठा के डाल दिया, तो उस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप तीन सौ करोड़ में भी कॉपियाँ बना रहे हो तो उससे बेटर तो chengiz है भाई, जहाँ पे कम से कम कम बजट में हमें कुछ ओरिजिनल और नया तो देखने को मिलेगा, कुछ तो नया देखने को मिलेगा। तो वही है यार, it should not be a disappointment even if you spend two thousand rupees. तुम्हें पता है I max वगैरह की टिकटें दो दो हज़ार तक जा चुकी हैं, हज़ार हज़ार दो दो हज़ार की टिकटें हो चुकी हैं। चलो ठीक है, बेसिक सिनेमा में सौ दो सौ में मिल जाती हैं, लेकिन आज की डेट में जो मिडिल इनकम ग्रेड पैसा खर्चता है फिल्म देखने के लिए, जो कि आपकी एक्चुअल मार्केट है, वो मैक्सिमम दो सौ से तीन सौ रुपये से ज़्यादा टिकट नहीं खर्चेगा। तो अगर आप उस मिडिल इनकम ग्रेड को वहाँ पे जाके वही पुरानी चीज़ें रिपीट कर करके दिखा रहे हो, तो वो ऑडियंस क्यों आपके साथ जुड़ी रहेगी? बॉलीवुड यहीं पे लैक कर रहा है, and I think these are the film who can take up the charge. And मेरे हिसाब से अभी भी प्रमोशन करते रहना चाहिए इस मूवी का। एक हफ्ता और प्रमोशन पे पैसे खर्च दो, लिटरली ये फिल्म उठ के आएगी बाहर, एंड बहुत बढ़िया मूवी है, चल सकती है। दस करोड़ के बजट में एक तो प्रॉफिट भी निकाल जाओगे और प्रॉफिट के साथ साथ एक अच्छी हिट मूवी भी बना रैंकिंग भी ले जाओगे। मेरे हिसाब से we can opt for Chengiz. पक्का देखो मूवी को जाके, देखने लायक फिल्म है, you will not regret it, पक्की बात है। जय हिंद, मिलता हूँ अगली वीडियो में बहुत जल्द।